दोस्तों आपको पता होगा आठ दिसंबर को किसान आंदोलन के चलते भारत बंद रहा था, राइट। और ऐसे में अब एक बार फिर से कृषि कानूनों पर और आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार की तरफ से कृषि मंत्री कह रहे हैं कि हमने प्रस्ताव में सभी सवालों के जवाब दिए, किसान फैसला नहीं कर पा रहे हैं, ये चिंता की बात है। दरअसल किसान आंदोलन को लेकर दोस्तों farmers protest को लेकर लाइव अपडेट आ रहा। कृषि मंत्री बोले कि किसान कानून रद्द करने पर अड़े हुए हैं, हमने सारी शर्तें मान ली हैं, आगे बातचीत के लिए भी हम तैयार हैं। और इसी बीच खबर यह भी आ रही है दोस्तों की किसानों ने सरकार का प्रस्ताव फिर से ठुकरा दिया और अब चौदह दिसंबर को पूरे देश में धरना होने जा रहा। जी हाँ, किसानों ने ऐलान कर दिया दोस्तों कि चौदह दिसंबर को देश भर में प्रदर्शन किया जाएगा, वापस protest किया जाएगा, कई सारे हाईवेज वगैरह को बंद कर दिया जाएगा। और ये दोस्तों भारत बंद की तरह ही चौदह दिसंबर को फिर से देश भर में प्रदर्शन होगा। किसान नेताओं ने कृषि कानूनों में संशोधन के सरकार के प्रस्ताव को फिर से खारिज कर दिया और वे कह रहे हैं दोस्तों कि जयपुर दिल्ली और दिल्ली आगरा एक्सप्रेस वे को भी बंद कर देंगे तथा आंदोलन को तेज करते हुए चौदह दिसंबर को राष्ट्रव्यापी प्रदर्शन भी करेंगे। किसान नेता शिव कुमार कक्का ने संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि सरकार के प्रस्ताव में कुछ भी नया नहीं है। संयुक्त किसान समिति ने बुधवार को अपनी अहम बैठक में इसे पूरी तरह से खारिज कर दिया। किसान संघ के नेताओं ने प्रस्ताव को देश के किसानों का अपमान करार दिया और हालांकि दोस्तों उन्होंने कहा कि सरकार अगर वार्ता के लिए नया प्रस्ताव भेजती है तो वे उस पर विचार जरूर कर सकते हैं। और इसी बीच अब सरकार और किसान संगठन के नेताओं के बीच आज होने वाली बैठक थी, उसको भी रद्द कर दिया। अब कल और बैठक हो सकती है। वहीं किसान संगठन के नेताओं के मुताबिक उत्तर भारत के सभी किसानों के लिए चौदह दिसंबर को Dilli chalo का आह्वान भी किया गया, जबकि दक्षिण भारत में रहने वाले किसानों से जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन के लिए भी कहा गया है। किसान नेताओं ने कहा कि वे चौदह दिसंबर को भाजपा के मंत्रियों, पार्टी के जिला कार्यालयों का घेराव करेंगे और पार्टी के नेताओं का बहिष्कार भी करेंगे। वहीं प्रस्ताव में सरकार ने क्या कहा, तो सरकार का कहना दोस्तों कि एम एस पी पूरी तरह से जारी रहेगी नए कृषि कानून वगैरह के बाद भी, और अगर फिर भी किसान भाई लोग चाहते हैं तो नए कृषि कानूनों में कुछ संशोधन भले ही किया जा सकता है, लेकिन नए कृषि कानूनों को फिलहाल पूरी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता। तो ये कुछ मसला चल रहा है किसान भाई लोगों और सरकार के बीच। अब देखना यह है दोस्तों कि आखिर सरकार किसानों को लेकर और क्या नया अपडेट लाती है। भारत बंद के बाद अब हाईवे और टोल प्लाजा को भी बाधित करने की प्लानिंग बना रहे हैं किसान भाई लोग। बारह व चौदह दिसंबर को प्रदर्शन की चेतावनी दी है। अभी किसान लगातार उत्तर प्रदेश और दिल्ली बॉर्डर पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। सरकार और किसानों के बीच अब तक छह बार से भी ज्यादा बातचीत या बैठकें हो चुकी हैं। इधर किसान अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं, वहीं सरकार भी नए कृषि कानूनों को वापस लेने में एग्री नहीं है। देखते हैं अब दोनों के बीच सहमति आखिर किस निर्णय पर बनती है। जो कोई भी अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा D L S news के ऊपर। इसके लिए दोस्तों आप हमसे जुड़े रहेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाए रखिएगा और बाकी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर भी करना। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको क्या लगता है दोस्तों कि सरकार को नए कृषि कानूनों में क्या बदलाव करने चाहिए या पूरी तरह से कृषि कानूनों को हटा देना चाहिए। आपकी क्या राय है, आप भी मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you, take care, good bye. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।